एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है। गोवा तक सीधी रेल सेवा, बस सेवा तता हवाई सेवा उपलब दे। यदि आपके पास समय की कमी है तता बजट संबद्धित कोई दिक्कत नहीं है तो आप फ्लाइट से गोवा जाईए। यदि आप एक से दो महीने पहले गोवा जानी की एकोनोमी फ्लाइट बुक कर लेते हैं तो फ्लाइट का किराया प्रतिविक्ती दो हजार से तीन हजार रुपे के बीच ही पड़ेगा। तता आप अपने ग्रह नगर से फ्लाइट से केवल एक से दो घंटे में गोवा पहुंच जाएंगे। यदि आप ट्रेन से गोवा आते हैं तो ट्रेन का किराया तो बहुत कम लगेगा। परंतु गोवा तक पहुंचने में समय एक से दो दिन लग जाएंगे। बस से भी गोवा पहुंचने में काफी समय लगेगा। इसलिए हमारा आपको सुझाव है कि आप फ्लाइट से ही गोवा जाएंगे। गोवा पहुंचने के बाद आप एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन अथवा बस स्टेंड से अपनी आनलाइन बुक होटल टक टेक्सी से जाएं। गोवा में आप होटल एसी बुक कीजिएगा जो बीच के पास हो। अपनी होटल में चेक इन करने के उपरांद आप अपनी होटल में चाय नाश्ता करें तता उसके बाद अपनी होटल के पास जो भी बीच हो, वहाँ घुमने निकल जाएं। आप समुदर के पानी में खु अगले दिन आप अपनी होटल में सुबह का ब्रेकफास्ट करें तथा गोवा घुमने के लिए आप होटल से बाहर निकल जाएं होटल के बाहर ही आपको किराय पर स्कुटर, बाइक तथा कार देने वाले ट्रेवल एजंड मिल जाएंगे आप वहाँ से अपनी मन पसंद गाड़ी किराय पर ले सकते हैं स्कुटर का एक दिन का किराया केवल दो सो पचास रुपे होता है, बाइक का किराया साड़े तीन सो रुपे तता कार का किराया आट सो से एक हजार रुपे के लगबग होता है ये वहान किराए पर लेने के लिए आपको अपने आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस की फोटो कापी ट्रेवल एजेंट को देनी होती है एक बात और ध्यान रखें कि आप जो भी गाड़ी किराए पर लेते हैं उसका फोटो अपने मोबाइल में खीच ले तथा उस वहान का RTO registration नंबर में नोट कर ले इसका कारण यह है कि गोवा में आप जहां भी अपना वहान पार्क करेंगे वहान आपके वहान जैसे ही सिकड़ो वहान पार्क होंगे यदि आप अपनी गाड़ी का नंबर याद रख लेंगे तो आपको अपनी गाड़ी खोजने में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना पड़ेगा वहान किराय पर लेने के बाद आप सबसे पहले अपने वहान में पेट्रोल डलवाएं क्योंकि जब आप गाड़ी किराय पर लेते हैं तो गाड़ी किराय पर देने वाले गाड़ी में लगबग आधा लीटर पेट्रोल ही देते हैं गोवा में पेट्रोल पंप बहुत दूर होते हैं इसलिए गोवा में हर आदे किलोमेटर पर सड़क के किनारे बोटल्स में पेट्रोल बिखता हुआ मिल जाएगा आप पेट्रोल पंप की जगए इनसे ही पेट्रोल ले ले हाला कि यह पेट्रोल आपको 5-10 रुपे जादा मे बागा बीच देखने जाएं इस बीच पर आप डॉल्फिन राइड पेरा सेलिंग बनाना बोट राइड वाटर स्कूटर आधी वाटर एक्टिविटीज को अपने परिवार के साथ इंजोई कीजिए यह सारी वाटर एक्टिविटीज आप यदि एक साथ बुक करते हैं तो आप बहुत कम पेसे में यह सारी एक्टिविटीज इंजोई कर पाएंगे इन सारी वाटर एक्टिविटीज में आपको तीन से चार गंटे का समय लगेगा यह एक्टिविटी करने के बाद आप बीच पर ही किसी रेस्टोरेंट में लंच कर लें इसके बाद आप अगोडा फोर्ट चापुरा फोर्ट तथा स्विंक्वेरियम फोर्ट देखने जाएं इन फोर्ट को देखने में आपको तीन से चार गंटे का समय लगेगा गोवा के फोर्ट देखने के बाद आप अपनी होटल में या किसी अन्य रेस्टोरेंट में डिन कलिंगट बीच पर स्थित कलिंगट रेसिडेंसी होटल पर आठ बजे तक पहुंच जाएं इसी होटल के रिसेप्शन से आप साउध गोवा बस ट्रिप बुक कर लें इस ट्रिप का किराया एसी बस से केवल साड़े तिन सो रुपे है बस आपको इसी होटल से साड़े आठ ब टूरिजम डिपार्टमेंट की यह बस आपको ओल्ड गोवा के चर्च जैसे बसलिका आफ बॉम जीजस सेंट केथर्डरल चर्च श्री मंगेश टेंपल श्री शान्ता दुर्गा टेंपल बिक फूट पोर्तगीस हाउस तता साउध गोवा के बीच का अच्छे से ब्रहमन क की होटल फार्मागोडी रेसिडेंस में यह बस लंच के लिए भी रुकती है लंच आपको अपने पेसे से करना होता है लंच टूर पेकेज में शामिल नहीं होता है फार्मागोडी रेसिडेंसी का भोजन बहुती टेस्टी तता रिजनेबल होता है गोवा टूरिजम की यह इसके बाद आप डिनर करके अपनी होटल में रेस्ट करें इस प्रकार गोवा में आपका तीसरा दिन समाप्त होता है चोथे दिन आप सुबह का ब्रेकफास्ट करें तता दूद सागर वाटरफाल देखने के लिए अपनी स्कूटर से या अपनी कार से निकल जाएं यह वही जहरना है जिसे चेन्ने एक्सप्रेज मूवी में दिखाया गया था यह वाटरफाल सडक मार्ग से पनजी से साट किलमेटर दूर इस्ती थे दूद सागर वाटरफाल से लगबग 15 किलमेटर पहले ही आपको अपनी गाड़ी पार्क करनी होती है तथा आगे की यात्रा महाँ पर वन विभाग द्वारा स्वीकरत एवं अधिकरत जीप से ही करनी होगी इस जीप का किराया 400 रुपे प्रतिवेक्ति होता है तथा फॉरेस्ट एंट्रिफीज तथा लाइफ जेकेट फीज 55 रुपे अलग से देनी होती है इस प्रकार 500 रुपे प्रतिवेक्ति खर्च इस वाटरफाल को देखने में आता है इस वाटरफाल को देखने के लिए आपको जीप जिस जगह छोड़ देगी वहाँ से आपको पेदल भी बहुत चलना पड़ेगा यदि आपके साथ छोटे बच्चे तथा बुजर्ग लोग हैं तो आप इस वाटरफाल को देखने मत जाईएगा क्योंकि इस वाटरफाल तक पहुँचने का रास्ता फिसलन भरा तथा उबर खाबड़े जिस जीप से आप दूद सागर वाटरफाल देखने जाते हैं उसका ड्राइवर आपको केवल डेड़ घंटे का ही समय इस जहरने को देखने के लिए देता है तथा केवल डेड़ घंटे में ही आपको वापस अपनी जीप तक लोटकर आना पड़ता है तथा वह जीप वापस आपको आपकी गाड़ी जहां पारक है महां छोड़ देती है इसलिए आप इस जहरने को ठीक तरह से एक्स्प्रोर नहीं कर पाते हैं इस वाटरफाल के पास खाने पीने की भी कोई अच्छी रेस्टोरेंट नहीं है इसलिए आप अपने साथ कुछ खाने पीने का सामन जरूर ले जाईएगा यहाँ वाटरफाल पूरे साल बर भैता रहता है परंतु वर्षा रितु में इस जहरने तक जाना बहुत खतरनाक माना जाता है यदि आप वर्षा रितु में गोवा जा रहे हैं तो भूल कर भी इस जहरने को देखने मत जाईएगा गोरतलबे की पहले ट्रेन द्वारा भी इस जहरने को देखा जा सकता था परंतु कॉंकन रेलवे ने जहरने वाले स्थान पर ट्रेन को रोकने की मना ही कर दिये तो आप इस waterfall को अब train द्वारा नहीं देख सकते हैं हमारी आपको सला है कि यदि आपके पास पूरा एक दिन हो तथा आप पूरी तरफ फिट हो तो ही इस जहरने को देखने जाईएगा इस waterfall को देखने के बाद आप वापस अपनी होटल में आकर डिनर करें तथा रेस्ट करें पांचवी दिन आप अपनी होटल में सुबह का नाश्ता करें तथा कलिंगट बीच अत्वा बागा बीच पर आ जाएं यहां से आप dolphin boat ride trip बुक करें dolphin boat ride trip का प्रतिविक्ति किराया 300 रुपे होता है आप bargain करके किराया कम भी करा सकते हैं dolphin boat ride सामाने ता सुबह के समय ही चलती है dolphin boat ride trip में आपको समुदर में काफी दूर तक ले जाकर dolphin दिखाई जाती है dolphin boat ride trip में आप सेकडो dolphin को बहुत पास से अठखेलिया करते हुए देख सकते हैं इस dolphin boat ride trip में आपको लगबग 2 घंटे का समय लगेगा dolphin boat ride करने के बाद आप बीच पर फोटो क्लिक करा सकते हैं बीच पर बहुत सारे professional photographers होते हैं जो कि आपके बहुत सुन्दर फोटो क्लिक करेंगे इसके बाद आप वहीं किसी अच्छे से restaurant पर lunch करें तथा उसके बाद आप अपने परिवार के साथ बीच शेक्स पर आराम करें गोर्त लभी की बीच शेक्स एक प्रकार की आराम करने की कुरसिया होती हैं जो कि बीच की रेट पर लगी होती हैं तथा इनके उपर बड़े बड़े रंगीन चाते लगे होते हैं इन बीच शेक्स कुरसियों का किराया सो रुपे प्रती घंटे होता है इसके बाद आप अपनी गाड़ी से सांता मोनीका जेटी नामक स्थान पर जाएं यहाँ पनजी के पास है इस जगह से गोवा की मांडवी नदी में जो क्रूस चलते हैं उनमें बिठा जा सकता है आप इवनिंग क्रूस अत्वा संसेट क्रूस बुक करें इसका किराया दो से रुपे प्रती विक्ति होता है यह क्रूस आपको लगबग एक घंटे तक नदी में घुमाते हैं इस दोरान क्रूस पर गोवा के कल्चरल प्रोग्राम भी होते हैं यदि आपका मन गोवा के केसिनो को देखने का हो तो आप इसी जगह से गोवा के केसिनो में भी जा सकते हैं कसिनो की एंट्री फीज 3,000 रुपे से 6,000 रुपे की बीच होती है इसमें रात का डिनर भी शामिल होता है तथा केसिनो में खेलने के लिए कुछ चिप्स भी फ्री में मिलती हैं परंतु आप यह ध्यान रखें कि केसिनो में आप 18 वर्ष से कम उम्र के अपने बच्चों को न तथा अपनी किराई से ली गई गई गाड़ी वापस कर दें इसके बाद आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट, रेलवे स्टेशन अथो बस इस्टेंट पहुं जाए इसके बाद आप अपने ग्रह नगर की ओर प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी खूपसरत गोवा ट्रिप खूपसरत यादों के साथ समाप्त होती है अब हम इस छे दिन की गोवा ट्रिप के अधिक्तम खर्च की बात करते हैं चार लोगों का आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का टेक्सी या स्कूटर का कुल किराया 6,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का होटल का किराया 6,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का भोजन का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का छे दिन का एक्टिविटी का कुल खर्च 8,000 रुपे चार लोगों का गोवा में 6 दिन का अधिकतम कुल खर्च 46,000 रुपे इसे हम चार से डिवाइट करते हैं तो प्रतिविक्ति अधिकतम कुल खर्च 11,500 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 11,500 रुपे में शांदार तरीके से फ्राइट को शामिल करते हुए गोवा घुम सकते हैं यदि आप फ्राइट की जगे ट्रेन या बस से गोवा आते हैं तो यात्रा खर्च 16,000 रुपे से घटकर केवल 6,000 रुपे ही आएगा तथा चार लोगों की इस गोवा यात्रा का कुल खर्च 36,000 रुपे ही आएगा इस प्रकार प्रतिवेक्ति खर्च भी 11,500 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंतिजार मत कीजिए जल्दी ही गोवा घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकरी सही तथा उप्योगी लगी हो तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू